कॉमेडी क्वीन भारती हो गई है गिरफ्तार। जी हां दोस्तों, साथ ही साथ पति और मैनेजर से भी हो रही है पूछताछ। घर से बरामद हुआ है गांजा। जी हां दोस्तों, क्या है पूरा मामला अभी जानेंगे हम ये अपने संस्करण में, बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है Prabhat Jagran के इस नए संस्करण में, जिसमें हम आज खुलासा करने वाले हैं कॉमेडियन क्वीन भारती सिंह के बारे में। जी हां दोस्तों, अभी की ये सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है कि bharti singh को कर लिया गया है गिरफ्तार। NCB के द्वारा छापेमारी के दौरान में उनके घर से मिला है गांजा। जी हां दोस्तों, तो क्या है ये पूरा मामला, बने रहिए हमारे साथ, आज हम करने वाले हैं इसका खुलासा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले करूंगा आप लोगों से रिक्वेस्ट कि जो पहली बार मेरे इस चैनल पर आए हैं, ज़रूर से ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नहीं भूलिएगा दोस्तों। एक वीडियो बनाने के लिए बहुत मेहनत लगती है दोस्तों, बहुत सारे चीज़ों को हमें एनालाइज करना पड़ता है, उसके बाद हम लोग यह वीडियो आप लोगों के सम्मुख लेकर आ पाते हैं। तो आप लोगों का लगातार प्यार मिलते रहे, यही हम चाहेंगे हमेशा। और साथ ही साथ हम आपके लिए लगातार इस तरह की ब्रेकिंग खबरें लेकर आ सकेंगे सबसे पहले सिर्फ और सिर्फ Prabhat Jagran पर। तो एक बार फिर से उम्मीद करता हूं दोस्तों, अभी तक आपने हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिया होगा, अगर नहीं किया है तो जल्द से जल्द कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना संस्करण। तो ड्रग्स केस में bharti singh की हो गई है गिरफ्तारी, साथ ही साथ तीन जगहों पर उन्होंने मारा है छापा और उस छापे मारने के दौरान में ही इनके घर से मिला है गांजा। जी हां दोस्तों, उसके बाद ही इनको गिरफ्तार कर लिया गया है NCB के द्वारा। ड्रग्स मामले में NCB लगातार गिरफ्तारियां कर रही है दोस्तों, साथ ही साथ उनके छापेमारी भी लगातार बड़े पैमाने पर हो रहे हैं। आज शनिवार के दिन में ही NCB ने bharti singh को किया है गिरफ्तार, साथ ही साथ उनके पति harshlimbachyaa के साथ में हो रही है पूछताछ, तो उनके ऊपर में भी तलवार लटक रही है गिरफ्तारी की, साथ ही साथ उनकी भी गिरफ्तारी हो सकती है। bharti singh को आज NCB के दफ्तर में रखा गया है, कल उन्हें अदालत में पेश किया जाएगा दोस्तों। NCB bharti singh और उनके पति हर्ष के मैनेजर सर्वेट से पूछताछ चल रही है। दोनों ने जहां से यह ड्रग्स मंगवाया था उसकी भी जानकारी NCB को हो चुकी है। बता दें दोस्तों कि शनिवार के दिन में ही NCB ने मुंबई के तीन अलग-अलग जगहों पर छापेमारी की थी, जिसमें भारती और उनके हर हस्बैंड harshlimbachyaa के घर से छापेमारी हुई थी और उसके बाद ही bharti singh और उनके पति harshlimbachyaa को NCB ने समन जारी किया था और अब bharti singh की हो गई है गिरफ्तारी। 21 तारीख को ही NCB ने इन तीन जगहों पे छापेमारी की थी, जिसमें से कि 21 नवंबर को NCB द्वारा खार दांडा इलाके में छापेमारी की गई थी और एलएसडी मिला था, साथ ही साथ गांजा जो कि 40 ग्राम मिला था और साइकोट्रोपिक दवाई भी साथ में मिली थी और साथ ही साथ 21 साल के उम्र के एक तस्कर को भी पकड़ा जा चुका है दोस्तों। इसके बाद ही NCB ने शनिवार को दो अन्य जगहों में छापेमारी की थी, जिसमें से कॉमेडियन भारती सिंह के प्रोडक्शन ऑफिस और घर दोनों जगह से कुल 86.5 ग्राम गांजा बरामद हुआ है। NCB का दावा है कि bharti singh और उनके पति हर्ष लिम्बाचिया दोनों ने गांजे के सेवन की बात को भी स्वीकार कर ली है। साथ ही साथ bharti singh को एनडीपीएस एक्ट 1986 के प्रावधानों के तहत गिरफ्तार किया गया है। अब तक के ड्रग्स के मामले में कई सेलिब्रिटियों के नाम सामने आ चुके हैं दोस्तों। NCB ने अर्जुन रामपाल के लिविंग पार्टनर गैब्रिएला के भाई को भी गिरफ्तार कर चुका है और उन्हीं से पूछताछ के दौरान में इस तमाम तरह की खबरें निकलकर सामने आ रही हैं। इसके पहले बता दूं दोस्तों कि अर्जुन रामपाल के ऊपर में भी छापेमारी हो चुकी थी। इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया था दोस्तों, आप चाहे तो आई कार्ड में जाकर देख सकते हो उस वीडियो को। और उस छापेमारी के दौरान NCB ने अर्जुन रामपाल के घर में लैपटॉप, मोबाइल फ़ोन और टैबलेट जैसी इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट्स को बरामद किया था और अर्जुन के ड्राइवर को भी हिरासत में लिया गया था। इसके अलावा NCB ने बॉलीवुड निर्माता फिरोज नाडियावाला की पत्नी को भी आवास से गिरफ्तार किया गया था। उनके घर से भी ड्रग्स बरामद हुई थी। ड्रग्स मामले में NCB की टीम तहकीकात जारी रखी हुई है। इससे पहले भी सारा अली खान, रकुल प्रीत सिंह, दीपिका पादुकोण समेत कई स्टार सेलिब्रिटियों से भी पूछताछ कर चुकी है अभी तक। सुशांत सिंह राजपूत केस के बाद NCB का दायरा बहुत बड़े पैमाने पर बढ़ा था दोस्तों, जिसमें सबसे बड़ा ब्रेक थ्रू रिया चक्रवर्ती और उनके भाई शोविक चक्रवर्ती के रूप में आया था, जिसके बाद रिया चक्रवर्ती को गिरफ्तार कर लिया गया था और तकरीबन एक महीने के बाद उन्हें बेल मिल पाई थी। वहीं bharti singh की अगर बात की जाए दोस्तों, तो आपने उसे द कपिल शर्मा शो में ज़रूर आपने देखा होगा, जहां पर वो अपनी परफॉर्मेंस को आप हम सबों को दिखाते हुए काफ़ी ज़्यादा मशहूर हुई थी। इसके बाद वह कई तरह के अलग-अलग प्रोग्राम को भी होस्ट कर चुकी हैं। साथ ही साथ उनके पति हर्ष लिम्बाचिया भी तरह-तरह के स्टेज शो कर चुके हैं और उनका भी कई प्रोग्रामों में हिस्सा बना हुआ है। साथ ही साथ खतरों के खिलाड़ी का भी वह हिस्सा रह चुके हैं। तो यही था दोस्तों कॉमेडियन भारती सिंह और हर्ष लिम्बाचिया से जुड़ी हुई खबर, जो कि अभी सबसे ज़्यादा ब्रेकिंग न्यूज़ बनकर आई है सामने। उसका आप लोगों को जानकारी होना बहुत ज़रूरी था दोस्तों।
इस खबर से जुड़ी हुई जो भी जानकारी निकल कर आएगी हम करेंगे सबसे पहले आपके साथ में शेयर। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज का यह संस्करण आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा दोस्तों, जिससे आपको इस तरह की लगातार खबरें मिल सकेंगी सिर्फ और सिर्फ Prabhat Jagran पर। मिलते हैं अगले संस्करण में एक नए तरोताज़ा खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।